चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाईया हो, या हो कोई भी घर का अन्ने समार और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी अभी डाउनलूड करिए बिग ब्लिस एप, बिग ब्लिस एप पहुचाएगा सारा समार 10 मिनिट में बिग ब्लिस एप खुशियों की अपनी दुकाएगा होडी हवा के कारण ठंड देखने को मिल रही है, मौसम विबाग की माने तो पंजाब, यूपी और हरियाना में आज यानी 15 फरवरी को आस्मान साफ रहने के साथ धूप निकलने का अनुमान है, वहीं दक्षीन भारत के कुछ राज्यों में हलकी बारिश हो सकती है राजधानी दिल्ली में पिछले कुछ दिनों से लगातार निकल रही धूप ने लोगों को कावी रहत मैसूस करवाई है, यहां सुमवार यानी कल भी आस्मान साफ रहा था और आज भी आस्मान साफी रहने का अनुमान लगाया गया है, मौसम विबाग की माने तो आज सु शुकरवार को मौसम में बदलाव हो सकता है, शुकरवार को बारिश का अनुमान है, हाला कि अगले दिन मौसम साफ रहेगा, वही पंजाब की बात करें तो पंजाब में भी धीरे धीरे ठंड गायब होने लगी है, राज्य के ताक्मान में बड़ोतरी दर्च की जा रही है हाला कि यहां भी सुभा में कोरा चाया रहता है, लेकिन दिन में जादतर मौसम साफ हो जाता है और धूप निकल रही है, बाहर आईमडी के अनुसार इस हफ़ते की शुरुवात में जादतर मौसम साफ ही रहने वाला है, जबकि अंत में बादल चाय रहेंगे और बारिश हो सकती है, वही बारिश के कारण ठंड महसूस की जाने की भी आशंका है, आईमडी की माने तो इस हफ़ते पंजाब में अधिक्तम ताकमवान 27 डिग्री सेल्सियस और यूंतम ताकमान 10 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच सकता है, दिन में धूप निकलने से सर्दी का असर क थोड़ी कमी आ जाएगी, वही बात करें अगर हिमाचल प्रदेश की, तो हिमाचल प्रदेश में आज बारिश और वर्फवारी के आसार जताए गए हैं, दरसल पस्चिमी विक्षोब के एक्टिव होने के कारण परवतिय जिलो के मौसम में ये बदलाव आने की संभावना जताई गई है, मध्य परवति जिलो, शिमला, सोलन, सिर्मोर, मंडी, कुलू, चंबा और उच परवतिय जिलो कि नौर, लाहोल, स्पीती में, 17 फरवरी तक मौसम खराब बना रहने का पुर्वनुमान है, विर रिपोर्ट, माकेट टाइम्स, टीवी कोरोना के इस दौर में आपको नहीं जानवार, बिग ब्लिस पहुंचाएगा सारा समान आपके घर, 10 मिनट के अंदर, तुरंट डाउनलोड करें बिग ब्लिस एप, खुशियों की अपनी दुकाब